तो दोस्तों SUNIT JADHAV सर आखिरकार आ चुके हैं स्टेज पे और क्या ही ज़बरदस्त फिजिक दिख रही है। सच बताऊँ तो दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त फिजिक और लाइनअप भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है। आज तक इतने तगड़े लाइनअप में मैंने SUNIT JADHAV सर को नहीं देखा और ये काफ़ी बड़े लेवल का शो दिख रहा है दोस्तों, काफ़ी बड़े लेवल का लाइनअप दिख रहा है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे मस्कुलर और अच्छी कंडीशन वाले एथलीट्स है SUNIT JADHAV सर के आजू बाजू बट जजेस ने उनको सेंटर में रखा क्योंकि उनको भी पता है कि real winner the king SUNIT JADHAV mister complete ही जीतेंगे इस कंपटीशन को। बट लाइनअप काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों, मुझे काफ़ी अच्छे अच्छे दिख रहे हैं एथलीट्स और SUNIT JADHAV सर के बाजू में जो फॉरेनर टाइप एथलीट है ना, वो भी काफ़ी ज़बरदस्त दिख रहा है दोस्तों। अब बात करेंगे SUNIT JADHAV सर की फिजिक की, तो फिजिक काफ़ी अच्छी लग रही है, जैसे वो हमेशा लगते हैं मैच्योर फिजिक, काफ़ी अच्छा मसल मास कैरी कर रहे हैं और मिड सेक्शन तो हमेशा से उनका बेस्ट है ही। काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही है उनकी फिजिक दोस्तों। और मुझे लगता है कि इस कैटेगरी में ये जो टॉप फाइव दिख रहे हैं यही लास्ट प्रीजजिंग के टॉप फाइव रहने वाले हैं और इन्हीं में से किसी एक को प्रो कार्ड मिलेगा दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है। और आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए क्या लगता है आपको कि SUNIT JADHAV सर को इस चारों बॉडी बिल्डर्स में से, चारों एथलीट्स में से कौन टक्कर सबसे ज़्यादा दे रहा है दोस्तों। आप कमेंट बॉक्स में आपके थॉट, आपके विचार रखना ना भूलिए, लिखना ना भूलिए और लाइक तो ज़रूर कीजिए दोस्तों इस वीडियो को। मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि दो तीन साल के बाद SUNIT JADHAV सर को स्टेज पे देखना ये बहुत बड़ी बात है। मैं काफ़ी ज़्यादा डाई हार्ड फ़ैन हूँ SUNIT JADHAV सर का और मुझे लगता है कि हैनी रंबोर सर के साथ मिलकर SUNIT JADHAV सर ज़रूर mr.OLYMPIA में जाएंगे INDIAN BODYBUILDING को लेकर। दोस्तों आपके थॉट, आपके विचार इस बारे में ज़रूर बताइए। और जहाँ तक बात है दोस्तों SUNIT JADHAV सर की फिजिक की, तो फिजिक हमेशा से ही अच्छी कंडीशन लेके आने वाले SUNIT JADHAV सर और इस बार भी काफ़ी अच्छी कंडीशन लेके आए हो। स्पेशली उनकी बैक काफ़ी अच्छी लगी मुझे और थोड़ा मुझे लगा कि उनकी जो हैमस्ट्रिंग से दोस्तों वहाँ कंडीशन थोड़ी कम लग रही है, आप देख सकते हैं ध्यान दे के, बट शायद फ़ोटोज़ उतने ज़्यादा क्लियर नहीं है। जब ओरिजिनल वीडियो या फिर अपने पास अच्छे क्या क्लियरिटी वाले फ़ोटोज़ आएंगे दोस्तों तो मैं उसको भी अपडेट ज़रूर करूँगा इस चैनल पे। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। हर एक अपडेट, हर एक बात, हर एक चीज़ मैं हर एक चीज़ ला रहा हूँ इस चैनल पे, इस चैनल के वीडियोज़ में दोस्तों। तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, अपने दोस्त को सपोर्ट कीजिए दोस्तों और अब सब्सक्राइब कीजिए अपने चैनल को और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए कि आपको SUNIT JADHAV सर की फिजिक कैसी लगी दोस्तों। और सब्सक्राइब कीजिए अपने चैनल को, सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you for watching.